प्रमार के लिए देखिए देवी भागवर्थ महापुरान दर्मा मै विश्णु अर्थिव ये तुम्हारी प्रमाव से जनमवान है हम तो जनम वान है हमारा तो जनम होता है और मर्दे हैं नित नहीं है हम अभी नाती नहीं है फिर इंद्राजी दूसरे देवतान नित किस परकार हो सकते हैं किर्पिया अवश्य सुनिये जगत गुरू सत्वतर्शी संत रामपाल जी महराज के अम्रित वचान कि अवश्य सुनिये अवश्य सामपाल जी था जब के अवश्य संत लागा जब जित वचान कर दो कर दो मुनस जीवन केवल इसलिए प्राप्त होता है कि हम मौक्स कराओं जनम मरन के दीर ग्रोग से पीछा छुड़वाओं लेकिन तत्व ग्यान ना होने से हम साधना करते करते भी जीवन वर्ष कर जाते हैं ये काल का जाल है बहुत बैंकर जाल है पुन्यात्मा प्रमेश्वर ने विशेश रजा वक्सिय इस दास के उपर कि उसके सट ग्यान को उसकी प्यारी आत्माओं तक पहुचाओं सैयोग प्रमेश्वर का ही है सक्ति उसी की काम कर रही है कबीर देव जी की अन्य था ये कटू वचन ये कड़वा ग्यान कुनीन से भी कड़वा है लेकिन पुन्यात्माओं समाजबुदीमान हो गया है सदगरंथ हमारे पास है और जिन सदगरंथों को जो वर्ण मानता है जो वर्ग सत मानता है जैसे हिंदू वर्ग जो है हिंदू जो पवितर हिंदू दर्म के नियाई है पवितर चारों वेदों को पवितर श्रीमत भगुत गीता को पवितर पुरानों को इन को सत सद्गरंथ मानते हैं और इनी सद्गरंथों में आज वो सचाई है जिसे हम वनचित रहे जिसकी हमें बहुत पहले आऊ सकता थी तो आज उन सद्गरंतों से हमें उपलब्धुई तो पुन्यात्मा स्विकार कर रहे हैं और बुझीमान वही होता है जैसे किसी को मिलेरिया रोग हो जाता है तो उसको कुनीन खानी ही पड़ेंगी कड़वी नहीं तो जीवन से हाथ दो बैठेगा तो ये तत्वग्यान जो है कड़वी कुनीन है और ये इस अग्यान रोग को नास करेंगी और साथ मजनम मर्तु के रोग का भी इसका इलाज इसी से होगा पुनात्मा एक पुर्मात्मा को छोड़कर पूर्ण ब्रह्म को छोड़कर अन्य किसी भी देवी देवता की या किसी अंपर्भू की ब्रह्म की साधना करते हैं वो मौक्षदाइक नहीं है वो आपको जनम मर्तु के इस दीर ग्रोग से नहीं छुड़वा सकती और जो हमारे प्रार्वद के जो पाप करम है नास कर सकता है नहीं तो आप जी के पास त्यास है हमारे वगवानों का जिनको हम प्रमात्मा माना करते थे जैसे श्री विशनु जी उनके अवतार श्री राम चंदर जी श्री किरसन जी सुबह के सथसंग में आपको बताया था प्रारवद के पाप को भी नास करके हमें सुखी कर सकते हैं प्रमात्मा किशी भी संत या महन्त के पास या जाड़ फूक करने वाले के पास कोई व्यक्षी अपने संकट निवारन के लिए या किसी अन्य प्रेत बाधा से बचने के लिए जिस भी कारण से दुख निवारन के लिए जाते हैं तो पहले तो वो अपने जंतर मंतर बताते हैं ऐसा किजिए ऐसा किजिए ऐसा किजिए ऐसे इस मंतर का जाब कीजिए और कुछ दार्मे कनुस्ठान भी करने के लिए कहते हैं करवाते हैं कुछ पैसे स्विम भी लेते हैं कि हम पाठ करेंगे कोई देवी का कोई बैरो का और जब उन से भी कोई लाव नहीं होता है तो लास्ट में ये कह देते हैं कि ये आपके प्राहरव्द कर्मों में लिखा हुआ है ये तो आपको भोगना ही पड़ेगा पुने आत्मों फिर भी वो आत्मा इस बात के संतुष्क नहीं होती है उनके उतर से वो किसी दूसरे के पास लाते हैं वहां भी पिर ऐसे उनको लोटा जाता है विधी बताई जाती है लास्ट में उनको भी यही जवाब मिलता है लेकिन ये आत्मा इस बात को खूब जानती है कि परमात्मा सर्वे सुख दे सकता है सर्वे दुखों का निवारन कर सकता है इस बात को आत्मा भूली नहीं है लेकिन परमात्मा मिले तो वो सुख हो परमात्मा मिले तो वो कश्ट निवारन हो परहर्वत के संकटों का नास हो हमें परमात्मा ही नहीं मिला था और जब परमात्मा मिल गया तो उसके अंदर ये गुन है कि वो हमारे घोर पाप का भी नास करके हमें सुखी करता है इसलिए परमात्मा की तलाश यदि जैसा जिसके करम में हैर वैसा ही भोगना ही पड़ेगा उसने तो फिर बगती की आउसकता ही नहीं है ये तो वो छूरी होगी जैसे किसी के पैर में काटा लगया हो और वो कहे भी बेरे पैर में पीड़ा है कोई विक्ती उसके पैर को देख कर बता तो सकता है कि तरे पैर में काटा लगया है जिसके कारण पीड़ा है और उस काटे को निकालने की उसके पास ओजार नहीं है, इंस्टूमेंट नहीं है और वो कह दे कि काटा तो निकलेगा नहीं, जूता पहन ले, आगे से बविस्थे में काटा नहीं लगेगा तो तत्व ज्यान, हिन, संत ये कहा करते थे, कि ये तो तिरे प्राहणद का भोग है, तुझे भोगना इपड़ेगा, पर नहीं तु भगती करता रहे, बविस्थे में तुझे सुक्ष होगा अब जिसके पैर में काटा लगया हो, और उसको कोई कहें काटा तो निकलेगा नहीं, तो जूता पहन ले, आगे काटा नहीं लगेगा तो पुन्य आत्माओ काटा लगे पेरों में जोता पहना नहीं जा सकता काटा निकल ले और फिर उसको राय दी जाये कि आगे से नंगे पेरों मत पढला यह यहसे मोटे- मोटे काटे आपके पेरों में घुश जाएंगी तो फिर वो प्राणी इस डर से जूता पहनेगा और बड़े सावधानी से प्रियो करेगा कभी लापरवाईद नहीं करेगा कहीं फिर से काटा ना लग जा इसलिए वो जूता निकाल लेगा नहीं तो पुन्यात्माओं पहले तो प्रहर्द पूरे पिछले जनम के पाफ कर्मों से जो आपके प्रहर्द में आपके जीवन में संकट आ गया वो काटा ला गया तो उस काटे को निकाला जाएगा और फिर आपको सला दी जाएगी कि ये राम नाम का जूता इसको पैन के रखना इस नाम को छोड़ना नहीं तो वो पुन्यात्मा जो दुख से सुखम बदला है तो उससे वो आजीवन दुख बूला नहीं जा सकता उसको ग्यान से ये पता भी लग जाता है कि कहीं फिर से मैं बगवान के बगटी को चाग दूँ और वो संकट फिर से ना आ जाए तो इसलिए वो राम नाम का जूटा आजीवन पहनेगा वो निकाल नहीं सकता से और काटा निकलने के बाद ही जूटा सुख आवगा अब कोई दुखी परानी है हम कितना ग्यान देले जब तक उसकी आत्मा में ये फर्मा आत्मा उसको रहात नहीं देगा तब तक युग्यान भी अच्छा ना लागा उसके तो पुन्यात्मा आप विश्वास करना पड़ेगा आपको जो पुन्यात्मा पूरन रूप से ये विश्वास कर लेते हैं कि कबीर इस गौड तब ये भगवान आपका कर पकड़ेगा आपका पहुचा पकड़ लेगा फिर ये समर्था छोड़ता नहीं जब तक हम डगमग रहते हैं और अपने पिछले ही उन मित्रों को नहीं चागते हैं देवी देव तु बहरो भूतों को तब तक ये मालक आपको सुविकार नहीं करेगा ये नियम है इस पर भूका ये पहले गांठ बाद लो अपने पल लेगा और जिसके न आप एक मालक परास्रीत हो जाओग इस प्रमेश्वर कबीर देव पया जबकि सभी गीता बताती है कि तो सर्वभाव से उस प्रमेश्वर की सरन मजा सर्वभाव का मतलब है आनुपासना कती ट्याग दे भूल जा उन पिछले सभी देवी देवता जिनके पूजा करते करते दुरुती को प्राप्त हुए और आज इतने संकट धेल रही है दिनता कोई घर सुखी नहीं और सभी कोई ना कोई पूजा देवी देवी इस्ट की अवस्चे कर रहा है और फिर भी घोरकष्ट तोंकि वो देवता आपको आपके प्राहरद में कोई प्रिवर्तन नहीं कर सकते है आपका जैसा करम है वैसा ही देंगे वो ही आपको भोगने के लिए विवस होना पड़ेगा और ये समरत कबीर प्रमात्मा है जो आपके प्रहरद का नास करके आपके जो हना संकत को खतम करके और नए सिरित आपके शुब संसकार लिखेगा मासा घटे नातिल बधे विदना लिखे जो लेख और सत्ता सत्त गुरु मेठ कर उपर मारे मेठ अप प्रसंग यह आता है कि आप जी ने आज़त कबीर बगवान सुने नी आपने के लिए इतना सुना था कबीर एक जुलाहा था और जो शिक्षा गरन की है जिन्होंने उन्होंने कभी मान रखा था कि उसके दोहें हम पढ़ा करते थे पुष्टकों में और एक सुदर जाती में हम उनका जनम मानते थे पहले तो प्रमात्मा का जनम नहीं होता वो तो स्वेंभू है उस कभीर परमेश्वर का कोई जनम नहीं हुआ वो स्वेंभ अपने सतलोक से आये थे एक बालक रूप धान करके कमल के फूल पर जराजमान हुए थे वहां से नीरु नीमा नाम के जला दमपत्ती परमात्मा को उस हिसु रूप में घर ले गए थे वो पिछला कोई उनका मालिक क्या से योग था और जब परमात्मा धीरे धीरे बड़े होते रहे अपने तत्वग्यान जी सुदे से साइथ तत्वग्यान का परचार वो किया करते थे पुलात्मा पहले तो हम आपको सद्गरंथों से ये परमानित करेंगे कि चारों वेड कबीर परमेश्वर की महिमा का गुनगान करते है कि कबीर इस गौड कौन सा कबीर ये जुलहा कबीर धानक कबीर ये वो संत बताएंगे जिनको परमात्मा का साखशाच कार हुआ तो जब तक हमें ये विश्वास नहीं होगा कि कबीर इस गौड तो हमारी बगती नहीं चल सकती क्योंकि हम भरमित है और जब तक संका निवार नहीं होगी भगती पर हम लग नहीं सकते जैसे स्रीमत भगत गीता अज्जाय नमबर दो के सलोक नमबर त्रेपन में कहा कि अर्दुन जिसमें तेरी बुधी भिन भिन परकार के भरमित करने वाले वचनों से हटकर एक तत्व जान पर सथिर होगी तब तो तु योग को पराप्त होगा तब तो योगी बनेगा यानि भगत बनेगा तु योगी में भगत साधक नहीं तो साधक भी नहीं कोई कुछ कह देगा तेरी बुधी शिलप हो जाएगी कोई कुछ कहेगा उन्हों पूजा ठीक है तेरी बुदी फिर वहां रेपट जागी तो वो भगत नहीं होता वो होई नहीं सकता भगत जब बनेगा जब कती दर्ड विश्वास हो जागे दो साधना हम कर रहे हैं परमानी ते हैं सब सद्गर्णत बता रहे हैं और परमातमापराथ संतों ने भी इसी मंतर और विधी का जाब करके मोक्षपराथ किया फिर के संका रहे जागी फिर तो गद गदो कम बगती करेंगें इस्वास के साथ बगती होगी एक एक सारदा नाम की ब्रामनी थी पंदतानी उसका पूतर शर्वानन्द था बहुत बड़ा प्राकांड विद्वान परसिद था चारोवेदों को कंठस्ट कर रख्या था सतुरवेदी था और उसने अपने समान्तर अपने समन्ने काल में जितने भी अन्य ब्राहमन विद्वान थे सबको सास्तरार्थ में प्राजीत कर दिया बेल के उपर जैसे गदे पर बोरा डाल रख लेते ऐसे रखते बेल के उपर बोरा और उसमें सबी सद्गरंथों को बड़े आदर के साथ दार्विक वस्तरों में लपेट कर रख्या करता था और कहें भी सास्तर आर्थ होता उसी समय सास्तर आर्थ में मौखिक सास्तर आर्थ करता फिर निकाल कर ना संका होती किसी को विश्वास निकाल कर दिखा देता था देखो सर्वानंद की जो माता थी वो एक ऐसा जरोग से पीड़ित थी श्रीर में बहुत प्रेसानी रहती थी उसने अपने पूतर सर्वानंद से भी जनतर मंतर सारे करवा लिये थे जो भी उसने अनुष्ठान चाहे वही माता से करवाए लेकिन कोई लाव नहीं वाई अन्तमर सर्वानंद ने कहा माता जी सद्गरंथों में लिखा है देवी पुरान में लिखा है कि ये तुम्हारा प्राहरुद करम तुम्हे भोग कर ही समात करना होता है जैसे एक विक्ति के जो परकष्ट आते हैं तो दुख समझो पापों का अक्से और सुख है वो उनके पुन्यों का अक्से ऐसे ही करना पड़ता है लेकिन फिर भी आत्मा नहीं मानती किसी ना के बताय के कोई ऐसा संत है वहाँ जाईए वहाँ गई उस सादूस ने जो भी उस सादना बताई सारदाने सारे की All in when यानि सब निस्वल रही सभी ने पहले तो अपनी साधना बताई ऐसे करो माई, ऐसे करो माई, ऐसे नुस्ठान करो, एतने पैसे मुझे तो मैं भी नुस्ठान करूँगा तेरे संकटने वारन के लिए वेदों के मंतर पढ़े, लेकिन कोई लाब नहीं। अन्त में सभी ने कहा कि माता ये तो आपके प्राहरद का भोग है आपको आजीवन भोग ना पड़ेगा। प्रमेश्वर कवीर देव जी उसी समय कासी सहर भारत वरस में लीला करने आए वे थे जुलाएं के रूप में। सी सोस्ट कर देते थे प्रगवान ऐसे प्रमेश्वर कबीर जी की महिमा बहुत होगी थी एक दिन एक बेहन सर्वानन्द की माता सारदा के पास किसी काम वस चले गई और वो कबीर प्रमेश्वर की सिस्या थी बहुत दुखी थी गर में बहुत संकट था बच्चे भी प्रेसान रहते थे आप भी प्रेसान थी बच्चों में भी आपतियां थी रोग थे प्रमेश्वर कबीर जी की करपा से उपदेश लेने के बाद वो सौस्ट होगी थी और वो किसी काम वस वहां पहुँची सारदा से कुसल मंगल पूछा तो सारदा ने बताया कि मैं तो अपने अंतिम दिन गिन रही हूँ बहुट प्रेसान हूँ ऐसे ऐसे मेरे उपर आपती है मेरे कोई पाप करम मेरे सामने अडे हुए हैं इसका कोई समाधान नहीं हो पा रहा तो उस बेहन ने कहा कि आपने कोई संथ सादूर वैद को दिखाया सारदा ने बताया कि मैंने आस पास के कोई भी वैलनोन संथ या बैद नी छोड़े सब सुपरसिद संथों से मैं और जाड़ फू करने वालों से सब करवा चुकी हूँ और वैदों से भी दुआई लेकर मैं ठक चुकी हूँ चार पाई पकड़ चुकी थी बहुत वीक होगी थी कुछ तो टेंसन हो जाती है इंसान को जब यह पता लग जा कि तेरा इसका कोई लाज नही है तो आज ऐसे ज़्यादा दुखी तो वो ऐसे ही रहता है तो उस बहन ने फिर कहा कि बहन मैं आपसे एक अर्द करती हूँ आपका संकट दूर हो जागा आप मेरे गुर्देव से उपदेश ले लो सारदा ने पूछा कि बहन मैं ठक चुकी हूँ सभी मापुर्सों से संतों से बड़ी बड़ी गुफाओं में जो शादनाय तपस्याएं करते हैं दोनों पर तपते हैं मैं उनके पास भी जा करके अलाज करवा चुकी हूँ अब मेरा दिल तूट चुका है उस बेहन ने कहा कि आप सतकर मानो मेरे साथ ऐसे ही था द्वाब के साथ मैं भी बहुत बटक ली थी बहुत लुट ली थी और मैंने भी सोच लिया था कि यह बगवन अब तो मौत ही गले लगानी पड़ेगी पूरा प्रिवार संकट में था और सभी के मौत मांगते थे जिस दिन से उपदेश लिया है एक मेने के अंदर अंदर हमारे गर में एक अलग से लहर आगी खुशी की आदम सारे सुखी है ठीक होगे दो वरस से हमने उपदेश पराप थे तो सारदा ने सोचा भी कोई इन कोई हो सकता है ना जाने कहा वगवान का रूप आउतरी थो रहा हो ब्रामर जाती में थी फिर भी कुछ वगवान में आस्ता थी सोचा पिर कौन है तिरे गुरुजी सारदा ने पूछा कौन है आपके गुरुजी उस बेहन ने बताया कि मेरे गुरू जी कबीर जी है माई ने ठारदा ने पूछा वो कहां रहते हैं उस बेहन ने बताया कि वो जुलाहों की कलोनी में रहते हैं ठारदा बरामनी ने पूछा कि क्या जुलाहों की कलोनी में कोई संत रहते हैं क्या जाती है उनकी उस बहन ने बताया कि जाती तो संत्की नहीं होती कहते हैं जात ना पूछो संत्की पूछ लीजियो ग्यान और मोल करो तरवार का अपड़ी रहन दुम्यान फिर भी यगि तु जाती पूछती है तो बताती है वो जुलाहा जाती में परगट है जन्में नहीं है कहती है जुलाहा जाती में क्या नाम कबीर हाँ कबीर वो नीरू के घर आउतरीत है माई है वो परमात्मा है सारदा ने का बेन मेरे सामने जिकर भी ना करना मैं ब्रामन और वो एक सुदर मेरी तर नाक कट जागी है और मैं तब मर जाओंगी पर ऐसे अपनी बेजती ना करवाओं अब वो माई चली गी जब उसने दो टूक जबाब दे दिया आगे सुनने को त्यार नहीं परमात्मा कहते हैं सोचल सीदर मैं करूं अपने दन के काज इस काल मैं हमें नो बांध रख्या है ऐसे फसा रख्या हमारे को किसी को जाती की मरी आदा बना दी वहां फसा दिया और कहीं धर्म की आड़ बना दी ये खाई खोद राखी हैं कि कोई न कोई मैं किसी ना किसी मत्यूपड़ाय रहेगा लेकिन परमात्मा इन सब खाईयों को आठ देता है इन दूरियों को खतम कर देता है अपने सक्ति और सामर्थ्या और सत्यान से कुछ दिनों के बाद क्या हुआ एक और बहन जो ब्रहमनी थी और वो बहुत दुखी थी बहुत कष्ट में थी पुरा प्रिवार नरक भोग रहा था कभीर परमेस्वर का नाम लेने से वो सारे सुखी हो गए कुदरती किसी काम वस वो भी उन कहचे लेगी सारदा के पास सरवानंद पंडित की माँ के पास कुसल मंगल पूछा सारी बात चले सारदा ने अपने कहानी बताई मैं बहुत दुखी हूँ ऐसे ऐसे बहुत दुख बोग रही हूँ तो उस बहन ने कहा कि आप हमारे गुरुजी से नाम ले लीजिए सारदा ठीक हो जागी अब सारदा ने सोचा ये पंडितानी है इसने कोई ठीक गुरु बना रख्या होगा कोई इसी मातमा ब्रामन तो उसने पूछा कि सचमुठ कोई संत है तरची पर प्रमेश्वर की सिस्चा ने बताया कि प्रमातमा आए है सारदा बगवान उतरह कर चीप है हमारे लिए तो प्रमातमा है हम इतने कष्ट में थे वो दुखी था ऐसे दुखता तो सारदा उनसे प्रीची थी कि सचमुठ तुम तो बहुत दुखी थे कि तुम सब सुखी होगे तुमें सब दुख दूर होगे तुमारा रोग बिनमास हो गया कहा सब हम सथ वक्ती करते हैं प्रमातमा की तो सारदा ने कहा कि कौन है आपके गुरू जी आसा की किर्ण दिखाई जी उसको अब उसे माई ने कहा कि मेरे गुरू जी है कबीर प्रमातमा कबीर जी अब उसने वो पहले सुन रख्या था कबीर जी कबीर जी कौन से क्या वो धानक जुलाहा कबीर उस बहन ने कहा कि हाँ वो धानक जुलाहा कबीर वो प्रमात्मा है सार्दा वो दानक तो चलो ठीक है दम दैसा करम करेंगे वसा नाम तो हम रखी लेते हैं पर तू प्रमात्मा है वो और आप तो ब्रहामन जाती में हो आप तो मानते हो के प्रमात्मा ना जाने किस रूप में कहां परगट हो सकते हैं मानते हो इस बात को, सारदा ने वली महना मानती कुछ, और तू चली जाया से, तो ने प्रामन वोकर सुदर को गुरू बना लिया, तो ना कटवा दी, प्रामन कुल का बट्टा ला दिया, यह उसर, अब उस प्रमात्मा के ज्ञान से प्रीचित थी वो, प्रमिश्वरकबीर जी किसी स्या उसने का सारता, आप गुसा ना करो, गुसा बुधी का नास कर देता है, आप धैरिये से सुनो मेरी बातों को, जैसा अब उचित लगे वैसा करना, आज आप ब्रामन हैं, हम ब्रामन हैं, और कल हमारी मज्टू हो जाती हम सुदर के घर भी जनम ले सकते हैं, इ किसे न फर्द करें, कल हम उसमें जनम हो गए, तो ब्रामन हमें निक्ट भी नहीं आने देंगे, तो क्या ब्रामन होए हम, और फिर पसुयों नहीं मजले गए, तो दुरुगती होगी, कुटे गदे सुर बनकर भक्ये खाएंगे, अब वो कुछ नरम हुई, के लिगी बेन म कारेगी, कोई बोलने नहीं देगा मेरे बेटे को, यदि मैंने जुलायत नाम ले लिया तो है, अब वो बहन कहने लगी, देख लो आपकी जैसे, मैं आपको पर्तिबंद नहीं लगा रही आपके उपर, विवस नहीं कर रही हूँ, आपकी इच्छा हो तो उपदेश ले सक कहती हूँ, और कहती हैं हम सबस्ट हो रहे हैं, हमारे सब संकत निवारन हो रहे हैं, गर में भी सब सुख हो गए हैं, हमारा जो दारी दर था, वो भी नष्ट हो गया है, ये कहानी क्या है, अब पर्मात्मा कहते हैं, सो सल्ची दर मैं करूं अपने दन के काज, अपनी तैरी आत्मा को इस काल के जाल से निकालने के लिए तो तरीके अपनाता हूं काल ने तब बांध रखें को किसी को जातीगी जंजीर से बांध दिया किसी को मजभ मेरोख दिया और सोपर करके अड़ंगे अड़ा कर जीव को यहां बर्माए रखता है एक ब्राह्मन था उसके चार पूतर दो पूतर दो पूतरी और एक पत्नी और सभी का बुरा हाल था कुछ प्रेत बाद हाएं कुछ परहरत के संकट कुछ रोग पीड़ाएं दारी दर इतना हो गया कि कोई उधारा दे नहीं यो पन्रित रामानजी के पास अपने संकट निवारन के लिए आया जाया करता था रामानजी ने जो जनतर मंतर बताए उसने सारे कर लिए कोई रहत मिली नहीं अन्तमे एक दिन पर मातमा कबीर जी भी रामानज्य के पास बेठे थे और वो ब्राहमन भी वहाँ चला गया तो उस ब्राहमन से पंडित रामान जी ने कहा बेटा मैंने जो तेरे को विधी बतानी थी बता दी जो जिस से तुझे रहत मिलने थी लेकिन ये तेरे प्रहरद में लिखा है सभी तुमारे जितने सदस्य है इनके सभी के प्रहरद में ये पापकरम है ये तुमने भोग का इसमाप्त करना पड़ेगा और फिर उन्होंने क्या बताया रामान जी ने फिर देवी भागवत शिरीमद देवी भागवत या दुर्गा परान से रेफरेंस दिया के वेता देखो देवी पुरान में परमान है ऐसे ऐसे आपको दिखाते हैं तो रामान जी ने उस ब्रामन को बताया अपने अनुयाई कोशिस को देखिएगा शिरीमद देवी भागवत सचीत्तर मोट्टा टाइद केवल हिंदी गीता प्रैस गोरपुर से परकासित इसके खंपादक है अनुमान परसाद पोदार चिमनलाल गोस्वामी गीता प्रैस गोरपुर से परकासित पांचमा सकंद सेंसी देई भागवत दो सो ब्यासी प्रिस्ट पह ब्यास जी कहते हैं देवराज इंदर की बात सुनकर बिरस्पती जी उन से कहने लगे है बिरस्पती जी हैं देवताओं के गुरू 283 प्रिस्ट पर हम आगे थे हम अपने काम की बात पढ़ाँगे ब्यास जी कह रहे हैं कि बिरस्पती जी इंदर को ये रस्ता बता रहे हैं अपना ज्यान बता रहे हैं क्या बताने प्रहरब्द कर्मों का अभाव बिना भोगे नहीं हो सकता यह सतश्ट हैं आरिये शंपून देवता तुम्हारे सायक हैं तुम स्वन भी बुदिमान हो फिर भी जो ओनी है वे होकर ही रहेगी तुम उसे टाल नहीं सकते ऐसी सतीथी में शुक और दुख की चिंता मन नहीं पढ़ना चाहिए मा भाग सुक और दुख दोनों ये दोनों कर्म से पुन एमेम पाप के ख्षय के सूचक हैं दुरस्पती जी कह रहे हैं कि जो दुख आता है उससे तर पाप अक्षय होते हैं नास होते हैं और जो सुक आता उससे पुन अक्षय होते हैं ये ऐसे ह समाप्त होंगे दुख भी बोगने पड़ेंगे और सुख भी अतेव बुझी मान पुरसों को चाहिए कि वे सुख के अभाव में भी सर्वता आनंद का ही अनुभाव करें अतेव महराज इस अवसर पर सुयोग मंत्रियों से प्रामरस लेकर विधी पुरुक यतन करने में कट पने अत्मों एक विशार करन की बात है एक तो इसमें ब्रश्पती जी ने ये कहा है कि प्राहरद का करमत भोगना ही पड़ता है और जो प्रानी के सुख हैं उन से तो उनके पुननास हो रहे हैं और जो उन पर आपता आती हैं उस से उनके पापनश्ट होते हैं यो बता के तरीका हो या फिर और फिर क्या बता है कि बुधिमान विक्तियों को चाहिए कि वे दुख में भी सुख का अनुभाव करें और दुख तो भोगना ही पड़ेगा या कोई बात होई ये कोई विद्वानों की बासा है पुन्यात्माओं और ऐसे विक्तियों से हम पर भावी थे क्योंकि हमें ग्यान नहीं था एक पिंडारा गाओं है जीन्द के पास जिस्टिक जीन्द है यहां से 30-40 किलोमेटरी दूरी पर है सहर जीन्द उसके साथ में पिंडारा गाओं है और वहां पर एक तीरित है पिंडारा तीरित जोड में दुनिया नास्ति है अपना करम गाडने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर दो गिसा पंथी आस्रम है दो गिसा पंथियों के उसमें एक में सत्संग हो रहा था तो वहाँ उन्होंने कई ये सादूसंत बुला रहा थे थे वो प्रोशन किया करते थे दो-तिन दिन का सत्संग था पाठ हो रहा था तो श्याम को सत्संग करते उनके स्टेज भी लगा जी जाती थी तकत डाल जी जाते थे वो दस बारा विक्ति जवामत्री थे संत वो परवक्ता सत्संग करते थे अपने विचार विक्त करते थे सरोता सुना करते थे उनमें से एक था बड़ा विद्वान परसीद हो रहा था सब उसकी तरसा करते थे बड़ा विद्वान है ये और पहुंचा हुआ है ब्रह्म गयाता है आत्म गयानी है तो वो क्या परवचन करता था कि भाई ये जीव दुख पाता है किसी कारण से तो ये सोच लेता है कि मैं जीव हूँ ये सरीर हूँ और इसने ये सोच लेना कि जब कोई आपती आती है कोई सरीर में कष्ट होता है तो ये सोच ले कि मैं सरीर नहीं हूँ मैं तो एक जीव हूँ आत्मा हूँ आत्मा को कोई कष्ट थोड़ा ही होता है तो भी बोड़ी आत्मा जिन में ग्यान नहीं वो बड़ा खुशी हुए वे बिलकुल सही बात कही मात्मान है और सब उसे पर बावित हो रहे उसने तीन दन हो गे नुए गार टाजोडे ने और जो उसके साथी और थे वो उसके सामने फैड हो गे वो फिके पड़ गे और सुरोता उसकी बड़ी परसंसा करें बड़ा मात्मा बात क्या का टेकी कहें अपने आत्मा हो उसने क्या बताया कि एक समय में जा रहा था रस्ते में एक विक्ती के सरीर में पीड़ा थी कर रहा रहा था चिला रहा था मैंने उसके कहा क्यों रो रहा है अरे पीडा तो सरीर को है तू तो आत्मा है आत्मा को थोड़ा ही कुगश्ट होता है कहते हैं मेरा इतना कहना था वो जिस तुम समल गया और समझ गया उसने रोना चिलाना बंद कर दी बैस हो गया सुक हम ऐसे ही अज्ञानता से हम अपने आपको स्रील बाने बैठे अब अग्वान न दया करी उसके उगेले वो बोड़ी आत्माओं के उपर अब तीसरे दिन वो सत्संग करके वो जब उसका सत्संग करने का समय पूरा हो जाता तो भी उठक अपने कमरे में दिला जाता था बाक की वो लगे रहे ते पाच्छे तो कोई कोई सबद गाता कोई अपने परोचन करता तो उस दिन पहले की तरह भी वो जा करके अपना जो कमरालक से उसको दिर रखे था उसमें जाकर लेट गया जाकर लेट था दे गंटे पाच्छे डंगर की दाड़ चला वे रोव बुरीतर पेट में पीड़ा होगी इसका दर दोगा बहेंकर और रोव बुरीतर जो पर बालक रोगा आए ओमर या रहा आए ओमर या खागा दरीपका वेटी अब आफ तो उदर से वो जो सत्संक्रा रहा था वो संत वो बागया गया अब के होगी मातमा गया कोई बोलने नहीं बुरा हाल कोई फसुता पीड़ा होगी पेट में जबरदस्त तो पड़ोसी दूसरी आफर में कार थी वो कार लिया माएंकर और उसने डालका कार मो बिर में गया नीने हाथ में गया नीने और लेगा जीन ते तीन-चार किलो मेटर था वो बारा बज़े ले गए थे शुबेर है फिर वो चार बज़े आया ऑस्पिटल मात है वह गलुकोसीड इंजेक्शन लागे जब उसका पेट का उदर सुल पीड़ा सांत ही काफी ट्रेटमेंट के बाद फिर वो आया चार पांस बज़े शुबेर है गड़ी में से उतरा इस तरह चाले जैसे दच्चा चाले आगड़ा दीरे दीरे पैर रखे और जितने उसके साथी जो और संत थे थे तो वह भी नकलिए पर उस तो दुखी थे हुआ कि इसना हम फेल कर दिये वो आकर कहने लगे महातमा जी अरे तू तो आत्मा था क्यों रो रहा था क्यों चिल अत्मा हो ये तो इसे आत्म गयानी है जिस है दुख में भी सुख का अनुभाव करना सी है पेट में पीडा हो रही हो सुख का अनुभाव करेगा चला होगा वो तो पेट का रोग सांत हो किसी ओस दी से और फिर अनुभाव हो सुख का तो ऐसे ये पाप का करम कट्ट है जि अगर दुख में भी सुकान भाव करना चीए और दुख तो भोगना ही पड़ेगा फिर भगवान की वगतीगी आउसकता ही क्या है इसलिए तमनास्तिक होते से ले गए इन अग्यानियों से इनको रस्ता मिला नहीं और ना इनों आगे हमें दे पाए अपनी दंद कथा बना का ये सद्गर्ण बढ़ दिये अब आप फिर देखिएगा वही देवी भागवत ये 283 प्रेश्ट पर गीता प्रेश गोरुपर से परकासित है ये हमना भी पढ़ा यहां पर प्राहरद कर्मों का अभाव बिना बोगे नहीं हो सकता ये बरिश्पती जी की सेटेटमेंट है ये अरिसी को रामानन जी दिखा रहा है ब्यास जी कहते हैं देवराज इंदर की बात सुनकर बरिश्पती जी उनसे कहने लगे ये वारता है लिखी चल रही यहां तक प्राद कर्मों का अभाव बिना बोगे नहीं हो सकता ये सफ़ष्ट है आरिये संपून देवता तुमारे सायक है तुम स्वम्भी बुदीमान हो फिर भी जो होनी हो होकर रहेगी तुम उसे टाल नहीं सकते एसी सथीती में सुक और दुख की चिंता वनी पड़ना ची और बता चिंता क्या है कि फिर महाभाग सुक और दुख दोनों कर्मसे पुन एमेन पाप के अक्से के सूटक है जिनको सुक है उनके ते पुन नास हो रहे हैं जिनको प्राप्ति आती हैं उनके पाप नास हो रहे नों के ओने जो ऐसे ही वाव भी वाव अतेव विद्वान पुरसों को चाहिए कि सुख के अभाव में भी सर्वता आन्द का ही अनुगाव करें पेट में दरद हो नों के अशने लग जा इसके दिखाओ शरे आगे आपको दिखाते हैं 243 प्रिष्ट पर ये राश्वतों के गुरू सुक्राचारिये के विचार दिखाते हैं ये है 243 प्रिष्ट पर और चौथा सकंद स्री मद देवी भागवत संक्सित देवागवत ब्यास जी कहते हैं प्रलाद की बात सुनने के पस्ताथ सुक्राचारिये ग्यान दरिश्टी से सब कुछ देख कर परसन होगे उनका मुख मुस्कान से बर गया पर लादन परासना कीजिए हमारे बापती आई हैं इसको टाड़ो कहते हैं बड़ा खुस हुआ उन्होंने देटों से कहा दानो तुम मेरे यजमान हो भगत हो तुमें ने तो डरना चाहिए और ने पाताल में ही जाना चाहिए अपने सत मंत्रों के प्रभाव से मैं तुम्हारी रख्षा कर दूँगा देख यहां तो डिंग मार रहा है कि तुम्हें पताल में नी जान दूँगा अपने सत मंत्रों से तुम्हार रख्षा करूँगा अरागे फिल्कुर्ण की फ्योज हो रहा है क्या कहता है दर्म के मरमज माशो प्रातीन समय में दर्माजी के मुख से मैंने जो बात सुनी है उसे बता रहा हूं सुनो यह वतन बड़ाईस हितकर सच और अटल है उन्होंने कहा था होने वाली बातें अविस्ते होकर रहती है दरातल पर कोई भी ऐसा सुयोग पुरस नहीं है जो प्राहरद को विफल बनाने में समरत हो सके विप्रित समय के कारण इसमें तुम्हारी सक्टी क्षिन हो गी है अता एक बार तो तुम्हें देवताओं से प्राश्ट होकर पाताल में जाना ही पड़ेगा बता यह कल देख इसकी यहां तो कह रहा है कि गयास जी कहते हैं परलाद की बात सुने कि अपस्ता सुक्रातारिय गया अंदरिश्टी से सब कुछ देख कर परसन होगे उनका मुस्कान से बर गया उन्होंने देख्तों से कहा दानो तुम मेरे यह जमान हो तुम्हें ने तो डरना चाहिए और ने पाताल ही जाना चाहिए अपने सत मंतरों के परवाओं से मैं तुम्हार रक्षा कर लगा अ अब एक बार तो तुम्हें देवताओं से परास्त होकर पाताल जाना ही पड़ेगा फिर तुम्हें टक्टू कर लेगा जबी सारा काम हो गया परास्त भी होगे पाताल भी चलाएगा यह नो मूरक बना रहे थे हमारे को अपने अत्मों रामान जी अपना पीछा छुटवा उसको ये सबद सुनाकर देवी भागत दिखाकर पढ़ाकर और संतुष्ट कर रहा था तो उसमें परमात्मा कबीर जी वहां बैठे थे थोड़ी सी दूरी पर ये वारता वो सुन रहे थे तब कबीर देव जी ने कहा कि सुमे जी मैं आपके बीच में बारता में बिगन डालना नहीं चाहता था लेकिन मुझसे रुका नहीं जाता मेरे मन में एक ऐसा परसन आया है आपकी आगया हो तो बोलू अब रामान जी ने कहा बोलो बोलो क्यों नहीं बोलो प्रमात्मा ने कहा कबीर देव जी ने कहा कि ब्रामन एक बात बता क्योंकि उसमें स्वामी रामान जी बहुत बड़े परकांड विद्वान माने जाते थे बनारस में और अठारा पुरान चारों वेदों से मद्भवत गीता आधी के बड़े विद्वान माने जाते थे जानकार माने जाते थे उनका भी बहुत अच्छा परभाव था 1460 सिस बना रखे थे उन्होंने परचार के लिए उसमें परमात्मा ने कहा कि स्वामी जी आप वेदों को क्या मानते हो वेदों को कैसे गरंथ मानते हो तो स्वामी रामान जी कहते हैं वेद तो परभू करत हैं भगवान के दिये हुए गरंथ हैं और उसमें जो लिखा वो स फट्वस्तु है और फिर प्रमेश्वर ने कहा कि जो पुरान क्या चीज है। कभीर साइब ने परसंद किया सौमी जी ये पुरान क्या चीज है। आप इनको क्या मानती हो तो स्वामी रामानजी कहते हैं मैं इनको भी सत्त मानता हूँ तो परमेश्वर ने कहा कबीर जी ने कहा कि जो गौड गिवन ग्यान है वो ग्यान सत्त है और जो पुरान है वो किस क्या ग्यान है ये रिसी और मेरिसी और इन शुक्राचारी और बिर्मार और इनका विश्वामितर वसिष्ट और मारकंडे इनका अपना नुभाव है रामानद जी स्विकार करें ये बात सथ है आपकी तो जो ग्यान इनका नुभाव और वेदों से मेल नहीं खाता जो भगवान के दिये हुए ग्यान से मेल नहीं खाता तो विर्थ हुआ रामानद जी नहीं सभी करती देनी पड़ी खा वो तो गल्द हो फिर आप वेदों को देखें यजुर वेद आठ में जाय के तेर में स्लोक में स्वामी जी लिखा है कि परमात्मा घोर पाप करम को भी नास कर देता है अब रामानद जी ने पड़ जरूर रखे थे कहते हैं गुरु बिन काउन पाया गयना जो थो था बुस्टड़मूड खिसाना गुरु बिन बेद पड़ है जो पराणी समझे नासार रहे अग्यानी रामानद जी ने पुरंट वेद निकाले यजूर वेद अज़ए नमबर आठ का मंतर नमबर तेरा पढ़ने लगे सुआमी जी देखिएगा आपको पढ़ कर सुनाते हैं यजूर वेद मियरसी दानद सरस्वती कृट मियरसी दानद ने इसका अनुआद किया है यह इनका फेक्स और फॉक्स नमबर यह दानद ने का अनुआद है अब इसके आठमे जाए के तेरमे मंतर को आपको दिखाते हैं ये अश्टमो जाए और मंतर नमबर तेरा ये तेरम मंतर है इसमें लिखा है कि देव करता से एनसे एवजनमसी मनुश करता से एनसे एवजनमसी पित्र करता से एनसे एवजनमसी आतम करते से एनस एवजन मशीय एनस एवजन मशीय अब इसका अनुवाद इन्हों ने किया है लेशेखा है 241 पर पहने पड़ा है 242 पर अब यहां इसने क्या गल्पी कर दी यहां लिख ज़िया के हे सब के उपकार करने वाले मत्र आप अब पाठक ये सोचते रहें कि ये कोई मिक्तर के विसे नजानकारी है वगवान का विसे नहीं है क्योंकि यही बिमारी यही समच्चा इन सभी कल्योगी रिशियों के साथ और सत्योग से लेकर आज तक के रिशियों के साथ बनी रही कि ये वेदों को समध नहीं सके और अपने अनुभाव से जन्ता को अग्यान से रंग दिया इस दानद का भी ये अनुभाव है कि पाप करम नहीं कटते वो अगने ही पड़ते हैं अपने अत्माव वेद हैं गौड गीवन वेदों का धार मानकर जिन्होंने अपना अनुभाव वेदों के नाम पर जो पुस्तिक लिखी है और वो वेदों से नहीं मिलता तो वो अग्यानी है उनकी वो अग्यान सोच है वो वेर्थ है अब देखिएगा ये सत्यार प्रकास है वेद आदी विविद सद सास्तर परमाणई संविनता है क्या कहता है वेद आदी विविद परकार के सद सास्तरों के परमाणों के साथ इसकी सत्यार प्रकास की रतना की है किसी ने की है श्रीमत परम हंस्प्रीव राजक आचारिये महरशी दौन सर्फोती स्वामी वी रत चीत है अब देखो कुछ तो नहीं उपमाला रहा है इसके अंदर अडंगावर है ख्यावेदों के विर्द ग्यान है वेदों का नाम लेके ये कहां से परकासित है और कहां से इस मुद्रित है कहां से छपा है परकासित है वैदी के तीम अंडल दानदमट दीना नगर से ये परिंटर हैं इसके मुद्रक हैं आकर ये परिंटिंग प्रेस दानदमट गोहना मारगरो तक से इसके सातमे समुलास में सातमा समुलास 163 प्रिष्ट पे परसन किया मेरे सी दानद से किसी ने परसन किया इस वर अपने भगतों के पाफ शमा करता है वा नहीं उत्तर न नहीं क्योंकि जो पाफ श्मा करे तो उसका न्याए नश्ट और सब्मनस महापापी हो जाए क्योंकि उनको पाफ करने मुथसा और नर्भेता हो जैसे कोई राजा अपरादियों के पाफ अक्षमा करे तो वे अधिक से अधिक अपराद पाफ करने लगे है और जो अपराद न करने से नडरेगा इसलिए सब कर्मों का यठावत फल देना इस वर का काम एक्षमा करना नहीं समा करो तक है नास कहो पुनातमों ऐसे ऐसे नकली महरिशियों ने जनता का बठा बठा रखें ये नाम ले थे वेदों का कि हम वेदों के ग्याता हैं वेदों को जाना है और वेद जो उने सारे जीवन में संग रह किया था अपनी फूस्टक में लिखिये ये सत्यार प्रकास समझो या दानन समझो एक ही समझो इसको उसे ने सारे जीवन में जो अडंगा एकठा किया था ग्रहन किया था और वो इसमें लिखिका चलाएगा अपनी अनुभाव अब जैसे पहले जिसका ये वी धान भी गल्प है कि राजा यदी अपराद अक्षमा कर दे सब अपरादी हो जाएं जैसे पीछे पंजाब के अंदर बर्मित बालक नो जवान बच्चे उगरवादी हो गे थे तो फिर सरकार ने उन से ऐलान किया था कि वाई पिछे तुम नजो अपराद कर लिए सो कर लिए आगे से तुम मुख्य धाराम आ जाओ तुम्हारे सब अपराद माफ कर देंगे तो उन्होंने सब ने समर्पन कर दिया था और पिछले उनके सभी अपराद माफ कर दिये थे और वो मुख्य धारावा कर नेक आदमी बन गए अपरादी नहीं रहे, उगरवादी नहीं रहे अब आपको वेदों के अनुसार दिखाते हैं भगवान की महिमा वेदों मुबरनित है और वेदों हैं वो सट हैं ये खुद भी मानता है के वेद सत्वर्ष्डु हैं ये देखिएगा, इसी का ये दान चैनुसक्त है, ये दुर वेद और ये खुद कहता है, वेद सब सत्विद्दाओं का पूस्तक है महरिशी दान जो वेद सत्त है, तए सत्त 15 आर परकास आ सकते हैं, तो वेदों से नहीं मेल ल्खाता, तो अब देखिएगा, अब इसजे वहाँ लिख दिया सत्त 15 आर परकास में, परमातmarh पापनास नहीं करता, श्वाँ नहीं करता, और वेदों में ढोक के लिख रक है, वगवान पापनास कर देता, तो इसने यहाँ अपनी सोच अडाजी कोई कोई पढ़ेगा तो नहों सोचएगा, यह मितर के भी सब लिख रक है कि प्रमात्मा को मित्तर भी कहते हैं अभी दिखाते हैं वो भी दिखाना पड़ेगा आपको फिर से वो सत्यार प्रकास दिखाते हैं जो द्यानंद की रतना है उसका अपने अनुभाव की पुस्तक है उसमें इसने मित्तर सब्द का अर्थ किया है कि जहां में तर सब्द हो प्रमातमा का ग्रहन करें देखो सत्यार प्रकास पर्थन समुलास यह वही सत्यार प्रकास है और इसके पर्थन समुलास में और प्रिष्ट नंबर 18 पे यह पर्थन समुलास है और सत्यार प्रकास प्रिष्ट नंबर 18 पे यहां लिखा है कि जो सब से सने करे और सब को प्रीती करने योगे है वह परमेश्वर सब का सब्सक्रा मित्र है इस से परमेश्वर का नाम मित्र है ठीक अब इन्हें की ठूरी से इन्हें के अन्वाद को लेते हैं अब आपने अपनी आख़ों देख लिया शुट्यारव प्रकास के पर्थम समय जब शुन कहरा है कि भगवान सब का मित्र है इसलिए मित्र सबसे परमेश्वर गरहन होता है मित्रकास परमेश्वर है तो यहां इसने परमेश्वर ना लिख्या कि पहले तो कोई पड़ है कोई ना इस वेद्धों के इसके अन्वाद में सर्मादर्द हो जा फिर भी कोई थोड़ा वो ठीक करने की चाश्टा की वहां इसे इसना अपनी या एक साल चाल दी राजनीती प्रयोग की अब यहां मित्र माने परमिश्वर पढ़ेंगे हमीनी गे सब्दों में देखिएगा यह वही जुरुएद है जो अभी आपको दिखाया था सावदेशी कारियो पर तिर जी सबाद दोवारा इसे प्रकासित है यहां से प्रकासित है यहां से यह ठपा है मुद्रत है आठमे जाय का हम तेरमे मंतर का अनुवाद महर्ची दान दोवारा किया हुआ पढ़ रहे हैं यह 241 पर अब 242 पर हम पढ़ेंगे यह 242 पर ही सब के उपकार करने वाले परमेश्वर आप हम परमेश्वर कहेंगे इसको दान देने वाले के देव करतस्ते दान देने वाले के एनस से वाने अपराद के एनस से वाने अपराद के पाप को हो अपराद को एनसे सबस देखना हमने संसक्रत का एनसे मने पाप एनसे मने अपराद एनसे मने पाप तो हे सब के उपकार करने वाले मित्र आप देव करता से दान देने वाले के अपराद के एनसे मने अपराद के एवेजनम मने विनास करने वाले हो शमा करने वाले ह मनुष करता से साधन मनुष्यों के किये हुए एनस्यमान अपराद के विनास करने वाले हो पिता के किये हुए एनस्यमान पाप के लिखना थे गुरूदाचने पाप के एवेजनमाने नास करने वाले हरने वाले असीमाने हो अपने किये हुए एनस अध्रम के अध्रम यानि घोर पाप के भी नाज करने हारे हो शमा करने वाले हो जानता हुआ मैं जो कुछ भी ध्रम आचरन किया करता हूँ अध्रम आचरन यानि जो पाप किया करता हूँ या करूँ अनजान में जो कुछ भी किया करता हूँ या करूँ उस सर्वस्यावाने सब के हैं सब एनस है वाने पाप के इनने दुस्ट आचन लिखा है पाप के आप नास करने वाले हो श्मा करने वाले हो दूर करने वाले हैं घोर पाप के भी आप नास करने वाले हो हम जैसे भी अंजान पने में जो कर दिया उसके भी आप नास करने वाले हो अब कबीर परमेश्वर जी उनसे पूछ रहे हैं रामानंजी से, रामानंजी के कबीर जी की पहले भी एक दिन गोश्टी हुई थी, रामानंजी को परमात्मा ने सत लोग दिखा भी दिया था और वो मान गए थे के आप परमात्मा हो। अब परमेश्वर कबीर जी के इस वारता से, कबीर जी के इस टिपनी से इस जो परसन के वो बड़े संतुष्ट हुए रामानंजी कहा के बच्चा, मैं तो बिलकुल बालक मुधी जैसा वेक्ती हूँ, आपने मेरी आँखें खोल दी हैं, अब कबीर परमेश्वर ने कहा कि इ जारों बेद मेरी महिमा गाते हैं, मैं पूर्ण परमात्मा हूँ, हम ही अलक अला हैं, और कुतब गोस और पीर, कहे कबीर खालक दनी हमरा नाम कबीर, कबीर परमेश्वर ने कहा था कि बेद मेरा बेद है, बेद मेरा बेद है, और मैं मिलों बेदन से ना ही, और जोन बेद से मैं मिलों, वो बेद जानते ना ही. दोन से वैम हुआ कर दोधिसका था हुआ है, और मैं मिलों पालिक बेद बेद है, और कल दोना है, और मैं म्या पूलों वे खालिक ना आते शान'ते ना हाँ, औरा को बेद है, पही है. झाल झाल